Hina Khan ने शो ये रिश्ता क्या कहलाता है से अपने करियर की शुरुआत की थी। कई सालों तक हिना इस शो से जुड़ी रही, लेकिन फिर नई जनरेशन यानी कि शिवांगी जोशी और मोहसिन खान की स्टोरी के बाद हिना इस शो से बाहर हो गई थी। वहीं कुछ दिनों पहले शो के प्रोड्यूसर rajan shahi ने हिना को लेकर कहा था कि उन्होंने हिना को शो से निकाला था क्योंकि उन्होंने उस सीन को करने से मना कर दिया था जिसमें शिवांगी हाईलाइट हो रही थी। राजन के स्टेटमेंट से सब हैरान थे, लेकिन हिना ने कभी इस पर नहीं बोला। अब हिना ने इस मामले पर अपनी बात रखी है। Hina Khan ने एक इंटरव्यू में कहा, क्या आपने कभी मुझे किसी के खिलाफ बोलते सुना है? क्या कभी किसी को लेकर ट्वीट करते देखा है? नहीं ना, क्योंकि मैं सामने वाले की रिस्पेक्ट करती हूँ, लेकिन पता नहीं सामने वाला ऐसा क्यों कर रहे हैं। इन लोगों ने मुझे पहला ब्रेक दिया, मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ और पता है जब मैंने अपना पहला शो छोड़ा तब मेरे पिता काफी दुखी हो गए थे। उन्होंने कहा था कि इतने साल काम किया, सब सही था, लेकिन अच्छे नोट पर एंड नहीं हुआ। ऐसा नहीं था कि एक दूसरे की शक्ल नहीं देखेंगे, लेकिन सही नहीं था। हिना ने आगे कहा, मेरे पापा बहुत ही ज्यादा दुखी थे, लेकिन फिर कुछ दिनों बाद उन्होंने मुझे कहा कि वादा करो तुम कभी इस बारे में या उनके बारे में कभी गलत नहीं बोलोगी, चाहे कुछ भी हो। मैंने उन्हें प्रॉमिस किया था और जब वो इस दुनिया में नहीं रहे तो मैं कैसे ये वादा तोड़ सकती हूँ। आखिर में हिना ने बोला कि मेरे मन में उनके लिए गलत नहीं है, लेकिन मैं एक बात कहना चाहूंगी कि जो लोग बहुत बोलते हैं ना, जरूरी नहीं कि वो सही ही हो, और जो कम बोलता है या नहीं बोलता है जरूरी नहीं कि वो गलत ही हो। बस यही पूरी बात है। वेल, आपका Hina Khan की कही इन बातों पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।